Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. फिर से आप लोग के लिए नया टॉपिक लेकर आया हूँ मैं, MTB bacteria. MTB को हम सिंपल फुल फॉर्म बोलते हैं Mycobacterium Tuberculosis. क्या होता है, कैसे फंक्शन होता है, क्या स्ट्रक्चर होता है, TB कितने टाइप से होती है, TB का क्या ट्रीटमेंट है, लैब डायग्नोसिस क्या होती है, नोट्स हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में दूंगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर लीजिए और मेरे चैनल को विजिट कीजिए। आपको nursing, paramedical, DMLT, OT, health inspector, आप मेडिकल की किसी भी फील्ड से बिलोंग करते हो, सारे लेक्चर मेरी चैनल पर मिल जाएंगे। स्टार्ट करते हैं। देखो सिंपल बात है, MTB bacteria क्या होता है। MTB bacteria first genus lepra bacillus was firstly discovered in 1868 by Hansen, so it is also called Hansen's bacteria. Simple बात बात बोलना चाहता है कि जो MTB bacteria होता है, इसकी पहली जो प्रजाति थी लेप्रोबैसिलस जो थी, वो सर्वप्रथम 1868 में एक हैंसेंस नामक के एक वैज्ञानिक थे, उनके द्वारा खोजा गया था। इसीलिए हम क्या होता है, हैंसेंस बैक्टीरिया भी कहते हैं। देखो Tuberculosis की सबसे पहली जो खोज हुई थी, सबसे पहला जो बैक्टीरिया खोजा गया था उसका नाम था लेप्रोबैसिलस। लेप्रोबैसिलस की खोज सर्वप्रथम किसने करी थी? हैंसेंस ने करी थी, इसलिए हैंसेंस बैक्टीरिया के नाम से भी जानते हैं इसको। नेक्स्ट चीज आती है इसकी। अब देखो नेक्स्ट, इन 1882 रॉबर्ट कोच जो थे, इनने वाज डिस्कवर्ड Tuberculosis Bacteria. बोलना चाहता है कि जो रॉबर्ट कोच जो साइंटिस्ट थे वो फिर से आए और इन रॉबर्ट कोच ने क्या करा, दोबारा खोज करी 1882 में Tuberculosis Bacteria की खोज करी। इसके बाद फिर से दूसरे साइंटिस्ट आए जिनका नाम हमने क्या बोला, इनका नाम हमने दिया रॉबर्ट कोच। ये रॉबर्ट कोच बैक्टीरिया, इसको कोच बैक्टीरिया के नाम से भी जानते हैं। जो Tuberculosis का मेन बैक्टीरिया है Mycobacterium Tuberculosis, इसकी खोज सन 1882 में रॉबर्ट कोच ने करी थी, इसीलिए मैं इसको क्या बोलूँगा, कोच। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे बढ़ता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी, आप लोग फटाफट एक स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। क्लियर है? अब देखो नेक्स्ट चीज आती है मॉर्फोलॉजी ऑफ MTB, यानी कि MTB bacteria आपका Mycobacterium Tuberculosis से किस तरह का दिखाई देता है। सिंपल सिंपल देखो, this is gram positive bacilli, it is found rod like structure. बोलना चाहता है कि ये पहली चीज तो ग्राम पॉजिटिव के है, बैक्टीरिया है, ठीक है। कैसा मिलेगा? रोड लाइक स्ट्रक्चर में। देख लो डायग्राम ये दिया हुआ है, ये रोड लाइक स्ट्रक्चर बैक्टीरिया आपको दिख रहा है, ये सारे रोड लाइक स्ट्रक्चर, इसीलिए जो बैक्टीरिया होता है ग्राम पॉजिटिव को का ये रोड लाइक स्ट्रक्चर है ना, या ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है और यह रोड आकृति का दिखाई देता है, ऐसे रोड शेप में दिखेगा, ठीक है।
नेक्स्ट चीज, this bacteria is mainly effect a lungs. सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि ये किसको इफेक्ट करता है, ये हमारे लंग्स को इफेक्ट करता है, ठीक है। ये मेनली इफेक्ट फेफड़ों को प्रभावित यानी कि लंग्स को इफेक्ट करता है। खांसी आने लगती है और भी हमारे लंग्स में सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है, ठीक है। Tuberculosis, Mycobacterium Tuberculosis लंग्स को इफेक्ट करता है। जल्दी जल्दी इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ूंगा। ये बैक्टीरिया की मॉर्फोलॉजी मैंने बताई आपको, आगे बढ़ता हूं मैं इसी में आपको। अब देखो इंपॉर्टेंट कुछ बातें, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। यार पूरा वीडियो देखना, मेरा प्रॉमिस, सारे डाउट क्लियर कर दूंगा मैं। इंपॉर्टेंट चीज़ में क्या देखना भैया, नॉन मोटाइल, गति नहीं करता है। जो नॉन मोटाइल का मतलब है गति बिल्कुल भी नहीं करता है Mycobacterium Tuberculosis. दूसरी चीज़ नॉन स्पोरिंग, स्पोर्स भी नहीं बनाता है, ठीक है। स्पोर्ट्स के बारे में डिटेल से समझने की ज़रूरत नहीं है, आप मेरे चैनल को विजिट करो, वहाँ पे डला हुआ है स्पोर्ट्स के बारे में। नॉन कैप्सुलेटेड, कैप्सूल भी नहीं पाया जाता है। ओब्लिगेट एरो, पूर्ण रूप से ऑक्सीजन पर निर्भर होता है, ठीक है। तो कुछ पॉइंट याद रखना। सबसे पहला पॉइंट बत-, बताया मैंने कि भैया ये नॉन मोटाइल यानी कि गति करने वाला बैक्टीरिया नहीं है, गति कभी भी नहीं करेगा। दूसरी चीज़ मैंने बोली नॉन स्पोरिंग बैक्टीरिया है, यानी कि ये स्पोर्स भी नहीं बनाता। तीसरी चीज़ मैंने बोली कि भैया non capsulated bacteria, non capsulated का मतलब होता है ये किसी भी प्रकार का कैप्सूल नहीं बनाता। और ओब्लिगेट एरोब का मतलब होता है पूर्णता, पूर्ण रूप से ऑक्सीजन पर निर्भर करता है, ठीक है। नेक्स्ट चीज आती है आपकी एंटीजेनिक स्ट्रक्चर। इस बैक्टीरिया के शरीर के पास क्या ऐसा हानिकारक चीज है जो हमें नुकसान करती है। पहले नंबर पे है सेल वॉल एंटीजन। इसकी जो सेल वॉल है ना, उसके ऊपर कुछ एंटीजन पाए जाते हैं। एंटीजेनिक क्या होते हैं? The cell wall contain lipid, protein, polysaccharide, they are very antigenic for human. Human के लिए, मनुष्यों के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होते हैं, वेरी एंटीजेनिक होते हैं, ठीक है। सेल वॉल के पास कई प्रोटीन, लिपिड और पॉलीसेकेराइड होते हैं, या मनुष्य के लिए बहुत खतरनाक होते हैं। जरा डायग्राम देखो, ये डायग्राम दिख रहा है, इसके ऊपर लिपिड भी है, प्रोटीन भी है, ये बैक्टीरिया के ऊपर की सेल वॉल है, इसकी वजह से ये बैक्टीरिया हानिकारक होता है। दूसरी चीज, Cell wall also contain mycolic acid. ये पॉइंट समझना भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। बोलना चाहता है the cell wall also contain mycolic acid, due to this reason called acid fast bacteria. इसका मतलब क्या है, देखो सिंपल बात है कि जो सेल वॉल बैक्टीरिया की होती है हाई माइकोलिक एसिड पाया जाता है, इसी कारण इसे एसिड फास्ट बैक्टीरिया भी कहा जाता है। हम बोलते हैं तो दो तरह के bacteria, non acid fast, acid fast, but जो हमारा Mycobacterium Tuberculosis होता है it is a acid fast nature. यह एसिड फास्ट बैक्टीरिया के नाम से भी जाना जाता है। कभी-कभी एग्जाम में आता है कि एसिड फास्ट बैक्टीरिया क्या होता है, तो आपको याद होना चाहिए कि एसिड फास्ट बैक्टीरिया एक्चुअल में क्या होता है। क्लियर हुआ? आगे बढ़ता हूँ मैं। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो भाई कि जो सेल वॉल के ऊपर ये पाया जाता है पॉलीसेकेराइड होता है, ये ये होता है। जल्दी एक स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब देखो surface sorry source of infection क्या कहाँ से फैलता है। ह्यूमन के थ्रू फैल सकता है, बोवाइन के थ्रू फैल सकता है, कंटामिनेटेड फूड, अगर कंटामिनेटेड फूड यानी कि आ, कोई खाना ठंडा बासी रखा हुआ है उस पर कॉलोनी ग्रो हो गई MTB bacteria, तो अब जब हम खाना खाएंगे तो हमको Tuberculosis हो सकता है। नेक्स्ट चीज मोड ऑफ ट्रांसमिशन, कैसे ट्रांसमिट होता है। इनहेलेशन, सबसे पहली चीज आती है inhalation. Bacteria can transmitted in form of droplet. बोलना चाहता है यह बैक्टीरिया मुंह से निकली पानी की बूंदों के द्वारा फैलता है। देखो कैसे ड्रॉपलेट, देखो कोरोना है ना, कोविड के बारे में सुना है, ये भी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन ही है। ड्रॉपलेट का मतलब क्या, दो पर्सन, दो आदमी सामने खड़े होकर बात कर रही है, यदि बहुत पास में तो बात करते समय अपने मुंह में से कहीं ना कहीं पानी की थूक की थोड़ी बहुत बूंदें उड़ती है, वो सामने वाले पर्सन के अंदर इंटर हो जाएगी, इनहेलेशन अंदर चली जाएगी उसके अंदर, ठीक है। तो याद रखिएगा ये भी। नेक्स्ट चीज इनोकुलेशन। अब देखो इनोकुलेशन क्या होता है, it is directly enter by skin, ये हमारी चमड़ी पे आ गया, इनोकुलेट हो गया, वो डायरेक्टली हमारी बॉडी के अंदर चला गया, तो इनोकुलेशन हो गया उसमें, ठीक है। नेक्स्ट चीज इंजेक्शन, ये हमारी it can enter by nose और माउथ, ये इंजेक्ट हो गया, इंजेक्ट यानी कि ना, नाक और मुंह के द्वारा, नोज और माउथ के थ्रू डायरेक्टली इंजेक्ट हो जाता है बॉडी के अंदर। तो याद रखना ये पॉइंट, इनहेलेशन, इनोकुलेशन और इंजेक्शन, ये तीन चीज़ें हैं जिसके थ्रू ये बैक्टीरिया ट्रांसमिट होता है, फैलता है। इसको यदि जल्दी जल्दी एक स्क्रीनशॉट ले लो, आपको याद रहेगा, नोट्स बनाने के लिए ईजी रहेगा। जल्दी गाइस सब लोग स्क्रीनशॉट ले लो प्लीज़ यार। एक आपका फीडबैक मेरे लिए तो इम्पोर्टेंट है, आप मुझे ज़रा कमेंट्स में बताते चलिए कि मैं किस तरह से आपको पढ़ा रहा हूँ, थोड़ा सा फीडबैक मेरे लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ बढ़ता हूँ मैं। नेक्स्ट आता है आपका पैथोजेनेसिस। अब ये पैथोजेनेसिस का क्या मतलब होता है, देखो पैथोजेनेसिस का मतलब होता है कौन सी बीमारी करता है। देखो MTB bacteria mainly cause a tuberculosis disease and this may be different type. बोलना चाहता है ये भी कई प्रकार के हो सकती है, जैसे कि देखो MTB bacteria Tuberculosis की बीमारी करता है और यह भी कई प्रकार की होती है, जैसे कि Pulmonary tuberculosis, अब मैं आपको TB के प्रकार बना, बताना। TB यानी कि Tuberculosis Bacteria जो Pulmonary Tuberculosis करता है, ट्यूबरक्लोसिस एक बीमारी होती है, उसके प्रकार कौन कौन सी। पहले बोला Pulmonary Tuberculosis. Pulmonary tuberculosis प्राइ देखो Pulmonary Tuberculosis भी दो तरह से होती है, प्राइमरी Pulmonary Tuberculosis और सेकेंडरी Pulmonary Tuberculosis, ठीक है, याद रखना आप। एक होता है Extra Pulmonary Tuberculosis. देखो एक इसका मतलब समझ लो पहले, मैंने बोला है कि आपकी TB का एक प्रकार होता है Pulmonary Tuberculosis, ठीक है, आप समझने की कोशिश करना। मैंने यहाँ पे बोला है primary pulmonary tuberculosis, secondary pulmonary tuberculosis. आप समझो कोई बच्चा आठ साल का है, आठ साल के बच्चे को ज़िंदगी में पहली बार TB हो गई है, उसे मैं कहूँगा प्राइमरी Pulmonary Tuberculosis. अब जब उस सात साल के बच्चे को फिर से बीस साल की उम्र में फिर से TB हो गई, इसको बोलूँगा सेकेंडरी Pulmonary Tuberculosis. तो याद रखिएगा, प्राइमरी मतलब जो पहले एक बार TB हो चुकी है, फिर से उसी व्यक्ति को दोबारा TB होने को सेकेंडरी Pulmonary Tuberculosis के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट चीज, Extra Pulmonary Tuberculosis भी होता है, जैसे कि लिम्फ नोड में TB हो गई आपके, प्लूरल TB हो गई आपकी, अपर एयरवे TB हो गई आपकी, जेनाइटल TB हो गई आपकी, जीआईटी TB गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल TB हो गई आपको, ठीक है। Genito urinary tract, urinary tract के अंदर आपको TB हुई है, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिएगा। TB पैथोजेनेसिस क्या होती है, दो तरह से TB को विभाजित किया गया है, Pulmonary Tuberculosis और extra pulmonary tuberculosis. Pulmonary tuberculosis मैंने बोला दो टाइप की है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी का मतलब होता है जो पहले एक सात साल के बच्चे को TB हुई है, उसी बच्चे को भविष्य में इन फ्यूचर में फिर से उस बच्चे को TB हो जाती है, इसको सेकेंडरी Pulmonary Tuberculosis के नाम से जाना जाता है। Extra Pulmonary Tuberculosis में lymph node, pleural sorry pleural pleural और अपर एयरवे और जेनाइटो यूरिनरी और जीआईटी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, इनके अंदर TB हो जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लो, मैं फिर आगे बढ़ूंगा, ठीक है। अब देखो लेबोरेटरी डायग्नोसिस, आप कैसे पता कर पाओगे लैब के अंदर कि आपको TB हुई है? तो भैया देखो, कोई मरीज आया, सबसे पहला सैंपल निकालना पड़ेगा। कौन कौन सा सैंपल? मरीज के शरीर में से स्पूटम, माउथ के एयरवे के थ्रू होती है, स्पूटम आप निकाल सकते हो, ठीक है। ब्लड देखो शरीर में जाएगा तो रक्त में जाएगा, इसी सर्कुलेशन में तो ब्लड भी हम कलेक्ट कर सकते हैं। यूरिन कलेक्ट करना, यूरिन में भी आ सकता है। नेजल स्वैब, नाक के अंदर से स्वैब ले लो, लेरिंगल स्वैब और सीएसएफ भी कलेक्ट कर सकते हैं हम। और पस, Extra Pulmonary ट्यूबर, जैसे कि कोई Tuberculosis हमारी स्किन पे हो गया, कभी कभी क्या होता है कि हमारे लंग्स में अटैक ना करके Extra Pulmonary Tuberculosis हो रहा है, यानी कि शरीर में दूसरी जगह, तो जैसे फफोले बन जाना, बड़ी बड़ी गांठें बन जाना, जिसमें पस बनने लगना, इसे TB कहते हैं। आगे बढ़ता हूँ।
ये एक स्क्रीनशॉट ले लो भाई सैंपल कलेक्शन का, क्या क्या सैंपल आपको लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी फील्ड से बिलोंग करते हो, इतना चीज़ें आनी चाहिए आपको। डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी, अब आप इसको डायरेक्टली माइक्रोस्कोपी भी कर सकते हो। Collected sample directly stain by acid fast staining and see under microscope. बोलना चाहता है जो सैंपल आपने निकाला गया है उसे सीधे सीधे एसिड फास्ट स्टेनिंग, यहाँ पे मैंने ग्राम स्टेनिंग नहीं बोला है, एसिड फास्ट स्टेन की तरह इसकी सहायता से स्टेन किया जाता है और इसके बाद इसे माइक्रोस्कोप में अध्ययन किया जाता है। सॉरी, थोड़ी सी गलती, अध्ययन है ये, अध्ययन किया जाता है, याद रखिएगा। तो देखो डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी में क्या करा, सैंपल निकाला, सीधे सीधे माइक्रोस्कोप में देख लूंगा मैं। पर क्या होता है, by direct microscopy bacteria do not properly detected. बोलना चाह रहा है कि सीधे माइक्रोस्कोप के द्वारा बैक्टीरिया का ठीक प्रकार से पता नहीं लगाया जा सकता, उसके लिए हमें सब अदर टेस्ट करना जरूरी होते, ठीक है। उसके लिए हमको कल्चर करना पड़ेगा। कल्चर प्रोसेस क्या होती है जरा समझ लो अब। Culture is a process in which a bacteria are growing and multiplying. बोलना चाह रहा है कल्चर एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बैक्टीरिया ग्रो होता है और मल्टीप्लाई होता है। कल्चर ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें बैक्टीरिया बड़े होते हैं और अपने जैसे दूसरे बैक्टीरिया को बनाते हैं, उसे कल्चर कहते हैं हम, ठीक है। जैसे हमें बड़े होने के लिए न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है, इसी टाइप से बैक्टीरिया को बड़े होने के लिए काय की ज़रूरत होती है, उसे कल्चर मीडिया की ज़रूरत। MTB bacteria can only grow special media, it is very slowly grow. बोलना चाहता है कि माइक्रोबैक्टीरियम एक विशेष प्रकार के मीडिया में एक बड़ा होता है और यह बहुत ही धीरे ग्रोथ करता है। देखो स्लो ग्रोथ करेगा, जबकि जो दूसरे बैक्टीरिया होते हैं ना चौबीस घंटे में ग्रो कर जाते हैं, पर जो TB का बैक्टीरिया होता है स्लो करता है, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, एक हफ्ते तक ले लेता है ग्रो करने में, ग्रोथ करने में, बड़ा होने में, ठीक है। तो उसके लिए स्पेशल मीडिया चाहिए। जरा कौन सा स्पेशल मीडिया याद रखना, ट्यूबरकुलोसिस को गोल्डन बैक्टीरिया भी कहते हैं। क्यों कहते हैं मैं क्लियर करता हूँ। MTB bacteria require special media, Lowenstein Jensen's media. एक मीडिया मैंने बताया कि बैक्टीरिया को विशेष मीडिया में उगाया जाता है, इसे के लिए लोवेस्टन जेंसन्स मीडिया का इस्तेमाल करते हैं। जरा देखो बोतल में होता है इस तरह का। अब ये ऊपर जो कॉलोनी बन रही है ना, ये TB की कॉलोनी है, ट्यूबरक्लोसिस की कॉलोनी होती है, ठीक है, Tuberculosis Bacteria की गोल्डन कलर से ग्रो करता है लोवेस्टन जेंसन्स मीडिया में। In Lowenstein Jensen's media MTB bacteria show a golden colour colony. वही बात है, लोवेस्टन जेंसन्स मीडिया में जो ट्यूबरक्लोसिस का बैक्टीरिया है ये गोल्डन कलर की कॉलोनी बनाता है, इस प्रकार की। स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी ले लो गाइस, फिर आगे बढ़ता हूं मैं यहाँ से।
ठीक है, जल्दी पॉज कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं आगे बढ़ता हूँ यहाँ से। अब देखो इसके लिए हमें जेडएन स्टेनिंग करनी पड़ती है देखने के लिए। जेडएन का मतलब होता है, जेडएन का जिनसन निल्सन स्टेनिंग भी कहते हैं और एसिड फास्ट स्टेनिंग भी कहते हैं। इसकी डिटेल वीडियो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो कैसे करना है। This is special staining for bacteria, या विशेष प्रकार की स्टेन होती है, इसका इस्तेमाल MTB bacteria को पता लगाने के लिए किया जाता है। देख लो डायग्राम में कुछ इस तरह से आपको दिखाई देंगे बैक्टीरिया, ठीक है। ये कुछ प्रोसीजर आप पढ़ लीजिएगा, इसका प्रोसीजर मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, आप नेक्स्ट वीडियो में मेरे देख सकते हो। अब देखो बायोकेमिकल टेस्ट में क्या क्या लगाओगे, एक नियासिन टेस्ट आता है पॉजिटिव आता है, न्यूट्रल रेट पॉजिटिव आता है, कैटालिस्ट टेस्ट पॉजिटिव आता है, अमाइडेस पॉजिटिव आता है। ये कुछ चार टेस्ट के नाम है, आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये सारे टेस्ट पॉजिटिव आते हैं इस, इस TB, जब TB होता है तब। नेक्स्ट चीज़ पे बढ़ता हूँ मैं, मोंटेक्स टेस्ट। अब देखो मोंटेक्स टेस्ट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि भाई मोंटेक्स टेस्ट के द्वारा ही हम पता कर पाते हैं कि एक्चुअल में TB हुआ है कि नहीं, मतलब स्क्रीनिंग टेस्ट भी कहते हैं। करते कैसे हैं, this test is also called T S T. T S T का मतलब होता है मोंटेक्स टेस्ट Tuberculosis सेंसिटिविटी टेस्ट, ठीक है, Tuberculosis सेंसिटिविटी टेस्ट भी कहते हैं इसे, ठीक है। इस टेस्ट को मोंटेक्स Tuberculosis सेंसिटिविटी टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट चीज, this test is to this is this test is to diagnosis of tuberculosis bacteria and this is specific test for TB. बोलना चाहता है यह बैक्टीरिया का, TB का बैक्टीरिया का पता लगाने के लिए विशिष्ट स्पेसिफिक टेस्ट होता है। स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ूं मैं इसमें जल्दी। अब देखो नेक्स्ट चीज आती है इसमें type of Mantoux test. Mantoux test के भी टाइप होते हैं, skin TB skin, latent TB और TB blood test, active TB. अब देखो TB फिर से दो प्रकार की बताई मैंने, एक मैंने बोला Latent TB, Active TB. भाई समझना, आप बिल्कुल स्किप मत करना वीडियो, मैं बहुत इजी लैंग्वेज में समझाता हूँ, आप समझना, दोनों के मतलब में समझाओ। देखो Latent TB और Active TB. अब कोई मरीज आया उसको TB हो गई है, दो तरह से, एक लेटेंट और एक होती है एक्टिव। देखो भैया लेटेंट का मतलब क्या होता है, लेटेंट का मतलब ये है कि कोई व्यक्ति है उसके अंदर TB का बैक्टीरिया आ चुका है पर उस बैक्टीरिया ने कोई लक्षण नहीं दिखाए, मतलब मैं स्वस्थ हूँ, मैं आपसे अच्छे से बात कर रहा हूँ, स्टिल मुझे TB है, समझ रहे हो बात को, मुझे TB हो चुका है, मुझे TB हुआ है पर मैं सिम्टम्स नहीं दिख रहे। सिम्टम्स का मतलब मुझे खांसी नहीं आ रही, मुझे कोई प्रॉब्लम ही नहीं हो रही, उसे बोलूँगा Latent TB. Active TB यानी कि मुझे लक्षण दिखाई दे रहे। जरा देखो आगे बताता हूँ। Latent TB means bacteria is present but show not showing symptom. Latent TB का अर्थ होता है कि शरीर में बैक्टीरिया तो उपस्थित है पर उसका कोई लक्षण नहीं दिख रहे हैं।
Active TB means bacteria present in body and also showing symptoms. मतलब एक्टिव TB हमारे अर्थ होता है कि बैक्टीरिया शरीर में उपस्थित है और यह शरीर में लक्षण भी दिखा रहा है। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, फिर आगे बढ़ता हूँ मैं यहाँ से। अब आता है मोंटेक्स टेस्ट का प्रोसीजर करना कैसे है। Inject zero point one M L tuberculin fluid, purified derivative होता है ये। देखो बोलना चाहता है zero point one M L tuberculin fluid को प्रोटीन डेरिवेटिव होता है जो कि मरीज के हाथों पे इंटर ऐसे कर देंगे, 24 घंटे के बाद देखेंगे। नोट इन, अगर नॉर्मली ऐसा रहा कोई रिएक्शन नहीं हुई मतलब नेगेटिव TB नहीं है। इंटर और डालने के बाद यदि फेल गया, पस बनने लग गया, रिएक्शन हो गई, बम्प हो गया, सूज गया, लाल पड़ गया, मतलब कि TB है उस मरीज को। तो ये होता है यार मोंटेक्स टेस्ट, ठीक है। अब देखो S T test, antibiotic sensitivity test का स्क्रीनशॉट ले लो। एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी टेस्ट का इस्तेमाल किसी भी दवाई की क्षमता पता करने के लिए किया जाता है। इसकी डिटेल वीडियो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। नेक्स्ट चीज़ आती है ट्रीटमेंट में क्या देते हैं भैया, पेनिसिलिन दे सकते हैं हम, क्लोक्सोसिलिन, सेफ्लोक्सिन भी दे सकते हैं, वेंकोमाइसिन दे सकते हैं, क्लोरोहेक्साडाइन दे सकते हैं। Thank you for watching. आपका अपना Indian Medical Lecture. यार वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सारी बैक्टीरिया की वीडियो, पूरा माइक्रो का टॉपिक डाला है यार मैंने, तो आप चैनल एक बार विजिट तो करके देखो, सारी चीज़ें आपको क्लियरली मिल जाएगी। Thank you for watching. ये आपका अपना Indian Medical Lecture.